नमस्कार, खुटी जिले की बड़ी खबरों का शुरुआत करते हुए बता दे की मारंग हादा थाना छेतर के ग्राम तिलमा के ग्रामीन और पुलीस परसाशन कई दिनों से आमने सामने थी जिसे लेकर पसाशन दोआरा 21 लोगों पर सांती भंग करने को लेकर नोटिस किया गया था नोटिस में दिये गए समय के अनुसार, गुरुवार को सभी ने अनुमंडल पतादी कारी के हां आकर अपनी अपनी उपस्तिती दर्ज कराई वहीं अगली खबरों में बता दे कि खुटी परखंट छेत्र के ग्राम मूरही में वर्सों से कच्चे मकान में संचालित हो रहे मदर्शा पिछले दिनों तेज हावा के साथ बारिस के कारण पूरी तरह से छती ग्रस्तों कर गिर गई जिसे ग्रामिनों दोरा आपसी मदद से पुरना तयार करने का प्रियास क्या जा रहा है इसे लेकर ग्रामिनों ने सरकार से मांग की कि उन्हें किसी परकार की सहता उपलब्द कराई जाए ताकि मदर्शे को फिर से पुरना संचालित क्या जाए खबरों में आगे बतादे कि खुटी नगर पंचायत के नए कारेपालग पतादेकारी ने गुरुवर को अपना पध्भार गृन कर लिया है वही पुर्व कारेपालग पतादेकारी आसिसցमार को सो सम्मन बिदाई दी गई खबरों में आगे बता दिक की मजगाओं के सरगरिया हाट में आदिवासी हो समाज के द्वारा सदस्यता भी अन चलाया गया यह अभी अन आदिवासी हो समाज के पस्टिम सिंग्भूम जिला अध्यक्ष गब्बर सिंग हैम्रों के अध्यक्षता में चलायी गई जिसमें 15 लोगों ने आदिवासी हो समाज की सदस्रता को अगर अन किया इस पूरे कारिकरम की जानकारी है में गबर सिंग के दुआरा दुर्भास के माध्यम से दिया गया खुटी और आसपास के जीलों की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें न्यूज गुंजन